नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Abhay Kumar Sharma. आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। और आज के वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं particles system के बारे में, बेसिक्स के बारे में। आ, कम से कम धीरे धीरे हम लोग इसके बेसिक्स को समझते जाएं। आ, तो एक छोटा सा वीडियो है जिसमें मैं आपको ये एक्सप्लेन करूंगा कि particles system blender के अंदर कैसे काम करता है। इसका जो क्लासिकल particles system है, इसका नया particles system आने वाला है 2.83 में शायद, या 2.9 में। तो उसके पहले हम लोग जो है थोड़ा बहुत particles system के बारे में जान लेते हैं। ओके, उसके पहले आपने अगर इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसको सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर वीडियो आपको अच्छा लगे तो इसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। अगर आप चैनल को फाइनेंशियली सपोर्ट करना चाहते हैं तो चैनल के मेंबरशिप को भी ज्वाइन कर सकते हैं। तो आपके पास चॉइसेस है बहुत सारे। तो चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं अपना। तो particles system क्या है, आपको क्रिएट करने के लिए क्या करना पड़ता है। कोई भी जो ऑब्जेक्ट है, चाहे वो मैश हो या कोई कर्व हो, उसको सेलेक्ट करने के बाद आप जो इसमें जाएंगे अपने प्रॉपर्टीज़ विंडो में, यहाँ पे आपको ये मिलेगा particles system का टैब। और यहाँ पे आपके पास प्लस माइनस करेंगे तो यहाँ पे आपको एक particles system generate करके मिलेगा, क्रिएट करके मिलेगा। ठीक है, इसको पार्टिकल सेटिंग्स बोलते हैं। और ये, ये पार्टिकल सेटिंग्स है। और उसके अलावा यहाँ पे आपको आप जितना चाहे उतना क्रिएट कर सकते हैं। ठीक है, और ये सारे आपको यहाँ पे दिखेंगे। ठीक है, ठीक है, तो एक मैंने क्रिएट कर लिया पार्टिकल सेटिंग्स और मैंने ये वाला सेलेक्ट कर लिया जो बाय डिफ़ॉल्ट होता है। ठीक है, आ, इसको अभी ठीक है, तो अभी हम लोग क्या करेंगे कि अगर मैं इसको प्ले करूं, सॉरी प्ले करूं तो क्या होता है कि इससे पार्टिकल्स जो है वो गिरने लगते हैं नीचे। ठीक है, और ये गिरते जा रहे हैं। तो हम लोग क्या करते हैं कि आ, सबसे पहले मैं चला जाता हूँ फील्ड वेट्स में और यहाँ पे जा कर के मैं ग्रेविटी को ऑफ़ कर देता हूँ। ठीक है, तो ग्रेविटी को ऑफ करेंगे तो क्या होगा कि जो पार्टिकल का जो इनिशियल velocity है वो इसको आ, आपको दिखेगा। ठीक है, और ये आप कर सकते हैं velocity के अंदर अगर आप जाएंगे तो यहाँ पे देखिए जो नॉर्मल की velocity है वो वन मीटर पर सेकेंड यहाँ पे सेट की हुई है। तो अगर मैं आ, एक काम करते हैं, नेविगेटर ऑन कर लेते हैं, नेविगेट, और मैं चला जाता हूँ कहाँ, वाई, सामने से देख रहे हैं हम लोग इसको। ठीक है, तो यहाँ पे एक चीज़ आपको ध्यान क्या देनी है कि ये जो आपको ग्रिड दिख रहा है, इसमें ये जो बॉक्स दिख रहा है ना आपको, ये एक बॉक्स का डिस्टेंस जो है यहाँ से यहाँ मान लीजिए कि एक मीटर है, यहाँ से यहाँ एक मीटर है, ऐसा है, यहाँ से यहाँ एक मीटर है, तो ये बेसिकली वन स्क्वायर मीटर है। ठीक है, तो यहाँ पे जो velocity है वन मीटर पर सेकेंड दिया हुआ है। ठीक है, यानी कि जो पार्टिकल है कोई भी पार्टिकल, जैसे अगर मैं यहाँ पे नंबर ऑफ पार्टिकल्स को कर देता हूँ ज़ीरो, ठीक है, और फ्रेम स्टार्ट फ्रेम एंड जो है वो देता हूँ मैं वन, ठीक है। अभी एक पार्टिकल, सिर्फ एक सिंगल पार्टिकल यहाँ पे जनरेट होगा, ठीक है। और कहाँ गया, सॉरी, पार्टिकल नंबर जो है वो वन कर देता हूँ मैं, यहाँ पे हुआ नहीं। अगर मैंने पार्टिकल को वन कर दिया, अभी मैं इसको प्ले करता हूँ और इसको साइड से देखते हैं हम लोग, ठीक है। तो ये देखिए, ये पार्टिकल जो है वो फ्रेम नंबर वन पे जनरेट हो गया, ठीक है। और ये एक सेकंड में, अब ये एक सेकंड कहने का मतलब क्या, अगर आप इसके इसमें जाएंगे जहाँ पे हम लोग सेट करते हैं इसका you know resolution और ये सब, तो यहाँ पे देखिए फ्रेम रेट दिया हुआ ट्वेंटी फोर फ्रेम्स पर सेकेंड, ठीक है। इसको मैं ट्वेंटी फाइव कर देता हूँ क्योंकि हम लोग के इंडिया में ट्वेंटी फाइव ही होता है, ठीक है। तो ट्वेंटी फाइव फ्रेम्स पर सेकेंड यानी कि यहाँ पे जो टाइमलाइन है इसमें जो ट्वेंटी फाइव पे अगर आप जाएंगे, ट्वेंटी फाइव, तो ये एक सेकेंड होगा। बट क्योंकि हम लोग का टाइमलाइन ज़ीरो से स्टार्ट नहीं हो रहा, वन से स्टार्ट हो रहा है, तो वन से ट्वेंटी फाइव करेंगे तो ये ट्वेंटी सिक्स होता है, ठीक है। तो देखिए कि जो पार्टिकल यहाँ पे जनरेट हुआ था वन पे, जब हम लोग ट्वेंटी सिक्स पे जाते हैं तो एग्जैक्टली वन मीटर का डिस्टेंस तय करता है, ठीक है। तो यही चीज़ जो है वो आपको यहाँ पे बताया हुआ है। velocity, इसके बारे में हालांकि हम लोग बाद में बात करेंगे, बस मैंने आपको बता दिया कि जो डिफ़ॉल्ट velocity है वो ये सेट रहती है, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने दिया नंबर वन और सीड है, ठीक है। सीड को समझते हैं, जैसे कि अगर मान लीजिए कि वन हंड्रेड पार्टिकल्स है, ठीक है, और सब फ्रेम वन पे ही निकल जा रहे हैं, ठीक है। तो इसको ऐसे देख सकते हैं आप, अगर मैं इसको टॉप से देखता हूँ तो, तो और इसका जो प्लेबैक है वो मैं रखता हूँ मान लीजिए वन से थ्री, ठीक है, बहुत ही छोटा सा ड्यूरेशन है। इसको मैं ऐसे प्ले करता हूँ तो आपको दिख रहा है यहाँ पे देखिए पार्टिकल्स जो है वो निकल रहे हैं, बट चूँकि हम लोग ऊपर से देख रहे हैं तो उसमें ऐसा कुछ मालूम नहीं चल रहा, ठीक है। यहाँ पे अगर मैं सीड चेंज करूँगा तो देखिए जो randomness का जो पैटर्न है वो चेंज होता है। तो बेसिकली सीड कब यूज़ करते हैं, कहीं पे भी जब आप रैंडम नंबर्स यूज़ करेंगे तो वहाँ पे सीड आपको मिलेगा। नेचर में जो randomness होता है वो अलग होता है, और सिस्टम में जो यानी कंप्यूटर में जो रैंडम नंबर्स होते हैं वो वो अलग होते हैं, क्योंकि वो प्रिडिक्टेबल होते हैं, और उसी प्रिडिक्टेबल पैटर्न को तोड़ने के लिए हम लोग सीड नंबर का इस्तेमाल करते हैं, ठीक है। सीड यहाँ पे आप कुछ भी ले सकते हैं, आपको अगर लगा कि नहीं ये ठीक नहीं है, थोड़ा सा और डिफरेंट चाहिए तो सीड चेंज कर सकते हैं। हाँ, तो ये हो गया। अभी फ्रेम स्टार्ट और फ्रेम एंड है। तो frame start frame end basically कहने का मतलब ये है कि पार्टिकल्स कहाँ से निकलने स्टार्ट होंगे और कहाँ तक निकलेंगे। इसका मतलब ये नहीं है कि पार्टिकल जो है वो फ्रेम स्टार्ट से फ्रेम एंड के बीच में एग्जिस्ट करेंगे। ये सिर्फ इमिशन के लिए, क्योंकि हम लोग इमिशन टैब में हैं, याद रखिए, ठीक है। तो ये जो बता रहा है सिर्फ कि किस पार्टिकल से किस फ्रेम नंबर से किस फ्रेम नंबर तक पार्टिकल्स जनरेट होंगे, ठीक है, नए पार्टिकल्स। तो अगर इसको मैं आ, कर दूं लेट्स से कि फ्रेम स्टार्ट ज़ीरो और वन और फ्रेम इन टेन, तो दस फ्रेम तक ये इमिट होगा। हालांकि हम लोग को ये जो है टाइमलाइन बढ़ाना पड़ेगा। तो ये हो गया। अभी हम लोग देखते हैं इसको साइड से, तो ये देखिए इस तरह से ये निकल रहा है, ठीक है। इसके बाद जो है वो है लाइफ टाइम, ठीक है। तो अभी हम लोग एक काम करते हैं, इसको वन से हंड्रेड कर देता हूँ मैं, या टू टू हंड्रेड फिफ्टी जो डिफ़ॉल्ट था, ठीक है, यानी कि फ्रेम ज़ीरो से लेके टू हंड्रेड एंड फिफ्टी तक निकलता रहेगा। और इसको भी हम लोग टू हंड्रेड एंड फिफ्टी कर देते हैं, तो पार्टिकल्स निकल रहा है। और कितने टोटल नंबर ऑफ पार्टिकल्स जो निकलेंगे ढाई सौ फ्रेम्स के अंदर वो है एक हज़ार। आप गिन सकते हैं अगर आप चाहें तो, ठीक है। <clears throat> तो मैंने यहाँ पे वन थाउजेंड सिक्स सेट कर दिया। अभी यहाँ पे देखिए लाइफ टाइम जो है वो फिफ्टी सेट किया हुआ है। अब ये फिफ्टी क्या है, फिफ्टी फ्रेम्स, <clears throat> यानी कि अगर एक पार्टिकल वन पे निकलेगा तो ये फिफ्टी वन फ्रेम तक एग्जिस्ट करेगा और उसके बाद वो मर जाएगा, ठीक है। और वही चीज़ आप यहाँ पे देखेंगे कि ये सारे पार्टिकल्स यहाँ पे निकल रहे हैं और दो मीटर का डिस्टेंस तय करने के बाद ये मर जा रहे हैं, इनका डेथ हो जा रहा है, ठीक है। क्यों ये दो मीटर का डिस्टेंस ही क्यों तय कर रहे हैं? इसके पीछे रीज़न है वेलोसिटी, क्योंकि ये एक सेकंड में एक मीटर का डिस्टेंस तय करते हैं और एक मीटर कब होता है? जब 25 फ्रेम्स पूरे होते हैं। तो 50 फ्रेम्स यानी कि दो मीटर्स। इसके बाद है लाइफ टाइम randomness. तो randomness क्या है कि अभी जितने भी पार्टिकल्स है सबका जो लाइफ टाइम है वो 50 फ्रेम्स है, ठीक है, क्योंकि randomness ज़ीरो है। लेकिन इसमें चाहें तो आप randomness ऐड कर सकते हैं ताकि ये दिखने में थोड़ा और रैंडम लगे, सब एक ही साथ सारे पार्टिकल ख़त्म नहीं हो जाए। तो उसके लिए क्या कर सकते हैं कि आप जो randomness को है वो बढ़ा सकते हैं, और ये ज़ीरो से वन के बीच में होता है, ठीक है। तो ये बेसिकली ये परसेंटेज मान सकते हैं आप कि ज़ीरो से हंड्रेड परसेंट के बीच में randomness कितना परसेंट है, ठीक है। तो अभी जो है वो ज़ीरो परसेंट है, तो सारे पार्टिकल्स जो है एग्जैक्टली यहाँ पे मर रहे हैं, ठीक है। अगर मैं इसको पॉइंट फाइव कर देता हूँ, अनएक्सपेक्टेड क्या हुआ भाई, हाँ ज़ीरो पॉइंट फाइव, ठीक है। तो अभी क्या होगा कि देखेंगे कि जो पार्टिकल्स हैं वो एक मीटर का डिस्टेंस जब तय कर रहे हैं यहाँ से यहाँ तक, तो उनका जो लाइफ टाइम है वो परफेक्ट है, वो आराम से जा रहा है, उसमें कोई भी पार्टिकल का डेथ नहीं हो रहा। बट जैसे ही वो इस वन मीटर डिस्टेंस को तय हिट करता है, उसके बाद से देखो पार्टिकल्स जो है वो मरने स्टार्ट हो जाते हैं। तो जो यहाँ पे जो लाइफ टाइम randomness है वो बाकी सॉफ्टवेयर से थोड़ा सा अलग है, क्योंकि जनरली मैंने जो देखा है उसमें वो टॉलरेंस वैल्यू होता है, जो प्लस माइनस इतना आप फ्रेम्स या लाइफ टाइम में ऐड कर सकते हैं कि अगर मान लीजिए 50 है, अगर आपने उसमें 10 डाल दिया तो 40 से लेके 60 फ्रेम्स ऐसा। बट यहाँ पे क्या है कि randomness जो है वो जो टोटल लाइफ टाइम है इसका, यानी कि 50, इसी के अंदर आपको वो randomness देगा, इसके बाहर नहीं जाने वाला, ठीक है। तो ये जो पॉइंट फाइव है बेसिकली कहने का मतलब ये है कि इसका जो randomness, जो पार्टिकल का लाइफ टाइम है वो एक मीटर तक कुछ नहीं इसको फ़र्क पड़ रहा, और उसके बाद से जो है पार्टिकल्स के जो लाइफ टाइम है वो रैंडमाइज हो रहे हैं। तो कहने का मतलब कि हर पार्टिकल में मिनिमम जो है वो 25 फ्रेम्स का लाइफ टाइम यहाँ पे है, मिनिमम है। उसके बाद हो सकता है कि किसी का 30 हो, किसी का 35 हो, किसी का यू नो 50 हो। तो ये लाइफ टाइम रैंड, इसको आप वन भी कर सकते हैं। अगर आप वन कर देते हैं तो जो पार्टिकल्स हैं वो हो सकता है कि इमिट हो एक फ्रेम पे और वो मर जाए। तो ये यहाँ पे आप सेट कर सकते हैं। आ, तो इसको आप अपने हिसाब से सेट कर लीजिए, मैं इसको पॉइंट फाइव कर देता हूँ। इसके बाद है सोर्स, तो इसके बारे में हम लोग कल बात करते हैं, आ, क्योंकि धीरे धीरे हम लोग चलेंगे एक एक स्टेप, ठीक है। ओके, सो अगर आपने सब्सक्राइब अभी तक नहीं किया है चैनल को, सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि मैं ऐसे वीडियो डालता रहता हूँ और जब भी मैं वीडियो डालूंगा अगर आपने बेल आइकन दबाया हुआ तो आपको नोटिफिकेशन मिलेगा। So thank you so much for watching this video and I will see you next time. Bye bye.